इंदौर में आमतार पर जून के दूसरे सब्ताह में होने वाली मानसून की दस तक इस बार देरी से होगी जिसकी वजह है केरल में मानसून का चार दिन देरी से पहुचना जिसकी वजह से इंदौर सहित प्रदेश में मानसून की आमद जून के तीसरे सब्ताह में होगी बंगाल की खाड़ी से आने वाला मानसून बालगाट एवं जबलपुर के रास्ते एमपी में आता है जिसके कारण इसे मालवत तक आने में देर लगती है मासम वभा के अनुसार बर्तमान स्थिति तक दोनों ही सक्रिये है मासम वैग्यानिकों के अनुसार इस महा के तीसरे पर मानसून मध्यप्रदेश में दस्तक देगा वहीं पहले केरल और मुंबई जहित कई राज्यों में मानसून दस्तक देगा इसके बाद मानसून मध्यप्रदेश के और अपना रुख करेगा वहीं मासम वैग्यानिकों को उम्मीद है कि इस बार सामान ने बारिश होगी जिससे किसानों को भी अच्छा फाइदा होगा वहें किसानों को भी बुआई की सभी तयारी करने के सुछा भी दिये जा रहे हैं लगबग 20 जून के बाद ही आने की संभानाय वेक्ष की जा रहे हैं गौरत लभे के दौर सहित मालवा और निमार के लोग कई दिनों से तपन छेल रहे थे जिन्हें इस बार भी बारिश का इंतसार करना होगा बहराल इस महा के तीसरे सब्ताह पर मानसून मदप्रेश में दस्तक देगा जब तक लोगों को तपन छेलना होगी प्यूर पोर्ट, MP News और